हेलो गाइस, आप सभी साथियों का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल toppershint पर। तो यहाँ पर एक बड़ी खबर निकल कर आई है कि चौवालीस पदों पर जो है लेखपाल की नई भर्ती आने वाली है। आज की इस वीडियो में हम लोग इस पर बात करेंगे और आज के न्यूज़पेपर में इस बारे में आया भी है। जैसा कि आपको पता है कि हम लोग डेली मॉर्निंग में वही अपडेट लाते हैं जो न्यूज़पेपर में आई होती है और आप सभी लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। वहीं पर tgt pgt परीक्षा को लेकर के भी एक सूचना है, उसके बारे में भी हम लोग देखेंगे और deled कोर्स के लिए बुरी खबर है, इस पर भी हम लोग चर्चा करेंगे। तो जो भी साथी चैनल पर नए पहले तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, जिससे आप सभी लोगों को सारी रियल और ऑथेंटिक अपडेट मिल सके। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। चलिएगा तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आज हम बात करने वाले हैं UPSSSC MUKHYA SEVIKA की बेस्ट बुक के बारे में। आप लोगों को upsssc की MUKHYA SEVIKA की आप परीक्षा देने जा रहे हैं, जिसका सिलेबस जारी कर दिया गया है, तो उस सिलेबस के आधार पर चक्षु पब्लिकेशन की बेहतरीन बुक जो है मार्केट में आ चुकी है। लिंक भी नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहां पर भी जाकर आप ले सकते हैं। ये बुक जो है बिल्कुल सिलेबस के अकॉर्डिंग जो है यहाँ पर तैयार की गई, पूरी कंप्लीट जो है यहाँ पर स्टडी गाइड आपको यहाँ पर दिख रही होगी। इसमें जो है हंड्रेड परसेंट गारंटीड बताया गया कि अगर आप इस सिलेबस को पढ़ेंगे तो आपका जो सिलेक्शन पक्का है। साथ ही साथ दो हजार से ज्यादा आपको इसमें एमसीक्यू भी मिल जाएंगे, जिससे आपको एक अंदाजा लग जाएगा कि किस हिसाब से क्वेश्चन जो है वो एग्जाम में आने वाले हैं। तो बेहतरीन बुक है चक्षु पब्लिकेशन की, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। बाकी अगर आप चाहें तो मार्केट में भी कहीं से भी इसको आप ले सकते हैं। मार्केट में बेहतरीन बुक इस समय ये चल रही है। सबसे पहली अपडेट आप यहां पर देख सकते हैं, आज के न्यूज़पेपर दैनिक जागरण में अपडेट आई है कि लेखपाल के साढ़े चार हजार पदों पर भर्ती की तैयारी शुरू हो चुकी है। प्रदेश में इस वर्ष चौवालीस सौ तिरालीस लेखपालों की राजस्व निरीक्षक के पद पर प्रोन्नति के कारण लेखपाल संवर्ग के लगभग साढ़े चार हजार पद खाली हो गए हैं। इन रिक्त पदों पर भर्ती कराने की तैयारी शुरू है। प्रदेश में लेखपाल के तीस हजार आठ सौ सत्ताईस पद सृजित हैं। राजस्व परिषद ने चयन वर्ष दो हजार अठारह उन्नीस, उन्नीस बीस और बीस इक्कीस में राजस्व निरीक्षक के पद पर बारह सौ बाईस लेखपालों की प्रोन्नति इस वर्ष अप्रैल में की थी। इस प्रोन्नति के बाद प्रदेश में लेखपाल के उन्नीस हजार पाँच सौ नौ पद भरे, जबकि ग्यारह हजार तीन सौ अट्ठाईस पद खाली थे। इन ग्यारह हजार तीन सौ अट्ठाईस पदों में से आठ हजार पचासी पदों पर भर्ती के लिए उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग परीक्षा करा चुका है, जैसा कि आप सभी लोगों को पहले से ही पता है। इन पदों पर भर्ती पूरी संपन्न हो भी जाती है तो भी बत्तीस सौ तिरालीस पद खाली रह जाएंगे। इस बीच राजस्व परिषद ने बीते अगस्त में चयन वर्ष दो हजार इक्कीस बाईस में बारह सौ इक्कीस और लेखपालों को राजस्व निरीक्षक के पद पर प्रोन्नति किया है। राजस्व निरीक्षक के पद पर हुई प्रोन्नति के बाद लेखपाल संवर्ग के अब चौवालीस सौ तिरसठ पद खाली हो गए हैं। लेखपाल का संवर्ग मंडलीय संवर्ग है, आयुक्त एवं सचिव राजस्व परिषद। तो कुल मिलाकर यहां पर आप देख लीजिए चौवालीस सौ तिरालीस पदों पर नई भर्ती की तैयारी शुरू हो चुकी है और उसका जो अधियाचन हो मंगाया जाना शुरू हो चुका है। यहां पर और भी लिखा है, मेन मेन अपडेट हम यहां पर देख लेते हैं। यहां पर लिखा है कि आयुक्त एवं सचिव राजस्व परिषद मनीष त्रिघाटिया ने सभी मंडलायुक्तों को कहा है कि चयन वर्ष दो हजार बीस इक्कीस व इक्कीस बाईस के साथ ही चयन वर्ष दो हजार बाईस तेईस का अधियाचन भी उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को भेजा जाना चाहिए। यानी कि आप यहां पर देख सकते हैं दो हजार बाईस।
तेईस में जो भर्ती होनी है उसका अधियाचन जो है यहाँ पर आयोग को भेजे जाने का निर्देश प्राप्त हो चुका है। तो यहाँ पर एक बड़ी खबर निकल कर आई है, जो भी छात्र यूपी ट्रिपल एस सी लेखपाल का सपना रखे हैं या जिनका अब की बार पेपर थोड़ा सा गड़बड़ हो गया लेखपाल की परीक्षा में, वो लोग थोड़ा सा मेहनत करें, अगली भर्ती जो है बहुत ही जल्द आने वाली है और इसके बारे में जो तैयारी है वो भी शुरू हो चुकी है और निर्देश भी जो है दिया जा चुका है। तो एक बड़ी खबर जो है यहाँ पर निकल कर आ चुकी है। बाकी जैसे इस भर्ती के बारे में मुझे पता लगेगा कब विज्ञापन आ रहा है, कितने पदों पर अधियाचन भेजा गया है, आप सभी को ये अपडेट इस चैनल के माध्यम से दिया जाएगा। इसीलिए तुरंत सब्सक्राइब करिए अगर आपको चाहिए बिल्कुल सही अपडेट। तो चलिए अगली अपडेट है टीजीटी पीजीटी परीक्षा को लेकर के। सभी छात्र जो हैं लगभग तेरह लाख से ज्यादा कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो यहाँ पर टीजीटी पीजीटी परीक्षा तिथि के बारे में पूछ रहे हैं और यही सोच रहे हैं कि आखिर ये परीक्षा कब होगी, क्योंकि इसके पहले जो भर्ती आई थी वो बहुत तेजी से जो है भर्ती हुई थी, लेकिन इस भर्ती में अभी तक जो है इसमें लेट है, अभी तक परीक्षा तिथि भी घोषित नहीं किया गया है। हालांकि आप सभी लोगों को पता होना चाहिए जब परीक्षा डेट घोषित हो जाएगी उस दिन के बाद कम से कम साठ दिन का समय लगेगा पेपर को करवाने में। तो यहां पर आप देख सकते हैं, यहां पर अपडेट है कि Uttar Pradesh secondary education service selection board की तरफ से TGT PGT entrance exam date को लेकर काफी बड़ी खबर आ रही है। तेरह लाख से ज्यादा कैंडिडेट्स को एग्जाम डेट्स का इंतजार है। वहीं शिक्षा सेवा चयन बोर्ड में कुल दस पद खाली हैं। इन दस पदों को रिक्त होने के चलते बहुत से काम रुके हुए हैं। ऐसे में चयन बोर्ड सात पंद्रह सितंबर से पहले ये दस पदों को भर दे। हालांकि जो चयन बोर्ड है वहां से भी ये सूचना मिल रही है कि आप लोगों के जो दस पद हैं वो पंद्रह सितंबर तक भरे जा सकते हैं और अगर पंद्रह सितंबर तक नहीं भरे जाएंगे तो इसी सितंबर के मंथ में यानी कि तीस सितंबर तक जो है आपका ये जो पद है, जो दस पद हैं जिनके कारण जो है आपकी परीक्षा तिथि घोषित नहीं हो पा रही है, वो तीस सितंबर तक आपकी भरे जा सकते हैं। क्योंकि मैंने भी चयन बोर्ड पर बात करने की कोशिश की, हमारे साथी भी कुछ चयन बोर्ड गए थे, वहां पर यही बात पता लगी कि तीस सितंबर तो जो पद हैं वो भर दिए जाएंगे और उसके बाद में परीक्षा तिथि की घोषणा की जा सकती है। हालांकि यहां पर उन्होंने यह भी बताया है कि जो एग्जाम सेंटर वगैरह हैं, बाकी की जो तैयारियां हैं वो पूरी की पूरी हो चुकी हैं और प्रस्ताव इसका नया बनाकर शासन के पास भेजे जाने की जो है कोशिश यहां पर की जा रही है। यहां पर और भी आगे लिखा कि शिक्षक बोर्ड, शिक्षा चयन बोर्ड के खाली जल्द भरे जाएंगे। दरअसल बताया जा रहा है कि दस सदस्यों के ना होने की वजह से माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने कई में कई कार्य बाधित हो रखे हैं। माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने जानकारी देते हुए बताया कि यूपी टीजीटी और पीजीटी का एग्जाम उन तमाम अभ्यर्थियों का इंतजार जल्दी खत्म होने वाला है जो यूपी टीजीटी पीजीटी के लिए तैयारी कर रहे हैं। तो यहां पर आप देख सकते हैं कि जल्द ही आपकी परीक्षा तिथि घोषित की जाएगी। बस मेन काम जो फंसा हुआ है वो यही पता हुआ है कि जो यहाँ पर चयन बोर्ड के जो दस सदस्य हैं उनके रिटायर होने के बाद अभी उनके पदों को भरा नहीं गया है, लेकिन काम तेजी से चल रहा है। हमने भी बात करने की कोशिश की, यही बताया जा रहा है कि तीस तारीख तक जो है यहां पर आपके जो पद हैं दस वो भरे जा सकती हैं और उसके बाद आपकी परीक्षा तिथि घोषित की जा सकती है। अगली अपडेट है डीएलएड को लेकर के। आप यहां देख सकते हैं एक समय था जब डीएलएड में भीड़ लगती थी, दो लाख चालीस हजार सीटें होती थी और छह छह लाख लोग फॉर्म डालते थे, लेकिन इस बार आप देख सकते हैं कि डीएलएड में प्रवेश के कभी लगती थी लाइन, आज पसरा है सन्नाटा। ठीक है, वजह क्या है उसके बारे में भी हम लोग देख लेते हैं। डीएलएड में प्रवेश से अभ्यर्थियों का मोहभंग हो रहा है। पिछले तीन साल से प्राथमिक शिक्षक भर्ती नहीं आना इसकी बड़ा वज, बड़ी वजह है। डायट में तीस प्रतिशत सीटें अभी भी खाली हैं। निजी कॉलेजों में पचास प्रतिशत से भी कम सीटों पर प्रवेश हुआ है। तो आप यहाँ देख सकते हैं एक समय था जब डीएलएड में छात्र जो है यहाँ पर एडमिशन लेने के लिए एकदम से लालायित रहते थे, लेकिन अब क्या हुआ है कि जो प्राथमिक शिक्षक भर्ती नहीं आई, ये इसकी बड़ी वजह है। बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती में बीएड को शामिल कर लिया गया है, इसलिए जो है डीएलएड में छात्र एडमिशन कम कर रहे हैं। वजह ये भी है, लेकिन ये कम छोटी वजह है। सबसे बड़ी वजह यही कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती नहीं आ रही है, पिछले चार साल से नहीं आ रही है। आप खुद सोचिए, जिसके घर में जो अगर कोई एक बड़ा भाई है या बड़ी सिस्टर है उनकी, अगर उन्होंने डीएलएड कर रखा है, चार साल से डीएलएड के बैठे हैं, बेरोजगार बैठे हैं, भर्ती नहीं आ रही है, तो वहां पर उनके भी पेरेंट्स सोचते हैं कि अब इनको क्यों करवाना, अपने छोटे भाई बहन को क्यों कोई करवाएगा भाई कि जाओ वहां पर एक लाख डेढ़ लाख रुपए करिए। और बाकी आप डीएलएड में जाते हो वहां पर इतना ज्यादा दोहन होता है छात्रों का, ठीक है, हर एक जगह पे पैसे मांगे जाते हैं, आपको भी पता होगा, एकदम लूट मची होती है, लोग वहां जाओ दुनिया भर की नौटंकी करो और बाद में नौकरी नहीं आनी है, ठीक है। तो इसलिए जो है इसको मोहभंग अब हो रहा है। यहाँ पर और अपडेट है, प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए सभी कभी अनिवार्य डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन से अब अभ्यर्थियों का मोहभंग होने लगा है। वर्ष 2022 में प्रवेश के लिए प्रशिक्षण संस्थाओं को अभ्यर्थी ढूंढने नहीं मिल रहे हैं। प्रवेश के लिए दूसरी काउंसलिंग के बाद अभी आधी से अधिक सीटें खाली हैं। सिर्फ डायट की बात करें तो यहाँ भी महज सत्तर प्रतिशत सीटें पर ही प्रवेश हो पाया है। जिस डीएलएड प्रवेश को लेकर कभी मारामारी मची रहती थी, डायट संस्थानों व कॉलेजों में अभ्यर्थियों की लाइन लगी रहती थी, आज वहां सन्नाटा पसरा है, ठीक है। तो यहाँ पर आप इस चीज को देख सकते हैं। अगली जो बड़ी अपडेट है वो है कि जीआईसी को जल्द मिलेंगे तेरह सौ चालीस प्रवक्ता। प्रदेश के राजकीय इंटर कॉलेजों में रिक्त पदों के लिए सोलह विषयों में चयनित तेरह सौ चालीस प्रवक्ताओं को नियुक्ति देने जाने की प्रक्रिया में शिक्षा निदेशालय ने नए पदों, जो है नए पदों का नए सिरे से सत्यापन करा लिया है। यह कार्य शुक्रवार को पूरा हो गया है। प्रवक्ता संवर्ग की वर्ष दो हज़ार बीस की इस भर्ती परीक्षा के चयनित अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्रों का सत्यापन पहले ही पूरा कराया जा चुका है। जल्द पोर्टल खोलकर आगे की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। उप शिक्षा निदेशक एमपी सिंह के मुताबिक उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से चयनित प्रवक्ता अभ्यर्थी की नियुक्ति दिए जाने की प्रक्रिया पूरी की जा रही है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर अभी इन लोगों की जो नियुक्ति होगी, जितने भी प्रवक्ता हैं तेरह सौ चालीस। बाकी कोई भी अगर और अपडेट आती है तो आपको इस चैनल के माध्यम से बताया जाएगा। और आज जो है मॉर्निंग अपडेट में यही इतनी इंपॉर्टेंट अपडेट थी। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो आप वीडियो को जरूर लाइक करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें, अपने दोस्तों को भी वीडियो को शेयर कर दिया करें ताकि उन लोगों को भी डेली की डेली मॉर्निंग अपडेट मिल जाया करे, क्योंकि बहुत सारी जगहों पर न्यूज़पेपर नहीं आता है और आता है तो कुछ न्यूज़ पेपर में कुछ सारी न्यूज नहीं होती हैं। तो इसलिए ये मॉर्निंग की अपडेट आप सभी लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। इसलिए आप लोग वीडियो को लाइक करें और चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।